तो भाई फाइनली अब दाढ़ी मोटा होने लगा। यहाँ पर आप लोगों को बहुत ढेर सारे beard दिखाई दे रहे हैं, कुछ beard लॉन्ग है, कुछ अभी छोटे हैं। लेकिन एक चीज़ और मैं बता दूं आपको, यहाँ पर कुछ beard मोटे दिखाई दे रहे हैं, कहीं कहीं पर पतले बाल दिखाई दे रहे हैं। अगर आप मुस्टेच के आसपास देखोगे ना तो यहाँ पर बेबी हेयर्स ही है। अगर मैं गालों के सेंटर में बात करूँ तो भाई यहाँ पर मोटे होने लगे हैं, पहले से ज़्यादा बेटर beard यहाँ पर आ चुके हैं। अगर मैं नेक्स्ट इमेज दिखाऊँ तो भाई यहाँ पर तुम खुद चेकआउट करना, मैं थोड़ा और जूम करने की कोशिश करता हूँ। देखो यार, हम बिगनर लोग ना स्टार्टिंग में जो है कि नए बालों पर बहुत ध्यान देते हैं, ये सोचते हैं कि भाई मेरे को जितना हो सके उतना नए बाल आए, अपने दाढ़ी को मोटा मैं बाद में भी कर सकता हूँ। अगर शुरुआत में तुम्हारे डेंसिटी अच्छे नहीं आएंगे, अगर लास्ट में तुम्हारे beard टर्मिनल मोटे हो जाएंगे ना तो दोस्त घने नहीं दिखेंगे। इसलिए मैं बोलता हूँ अगर तुम बिगनर हो तो दोस्त जितना हो सके उतना बेबी हेयर्स ग्रो करने के लिए सोचा करो। ओके, तो देख लो भाई इन्होंने मार्क वगैरह लगाए हैं, कहीं कहीं पर इनके बेबी हेयर्स भी नहीं है, कहीं कहीं पर बेबी हेयर्स थे तो वहाँ पर भाई धीरे धीरे मोटे हो चुके हैं। लेकिन अगर मैं मुस्टैच के आसपास दिखाऊँ तो यहाँ पर बेबी हेयर्स नहीं दिखाई दे रहा साफ साफ, हो सकता है होंगे बट फोटो में नहीं दिखाई दे रहा। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो भाई मुस्टैच के आसपास थोड़ा ध्यान से देखना, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। ओके, अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ इस साइड में तो भाई यहाँ पर बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए थोड़ा मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, यहाँ पर इनके मुस्टैच के आसपास तिल है ना, सेम वही एरिया है। ओके, यहाँ पर बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ ना तो शायद ये फोटो में गड़बड़ है, मेरे को दिखाई नहीं दे रहा है, रिजोल्यूशन साफ नहीं दिख रहा है। चलिए मैं नेक्स्ट में दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो भाई देख लो सेम वही रिजल्ट है। ओके, यहाँ पर भी मुस्टेच के आसपास बेबी हेयर नहीं कैप्चर हुए हैं, बट गालों के सेंटर में बहुत अच्छे तरीके से beard आए हैं। एक चीज़ मैंने नोटिस किया, ये बंदा शुरू से लेकर लास्ट तक अपने beard को लॉन्ग रखने की कोशिश नहीं किए हैं। जब इनके beard लॉन्ग होते हैं ये बंदा थोड़ा ट्रिम करा लेता है, समझ रहे हो ना, और ट्रिम कराने के फ़ायदे तुम्हारे नज़रों के सामने दिखाई दे रहा है। ओके, अगर तुम अपने beard को ट्रिम करा लेते हो तो minoxidil, जितने भी minoxidil हैं आपके beard में बहुत कम लगेंगे, बाकी जहां पर लगाना चाहिए वहीं पर डायरेक्ट एब्जॉर्ब होंगे, मतलब आपके स्किन में एब्जॉर्ब होंगे। और ये बंदा जो ना शुरू से लेकर आज तक अपने beard को ट्रिम किया ताकि फुल पैसा वसूल हो, मतलब पूरा फ़ायदा इन्हें मिले। कुछ लोग होते हैं बहुत लापरवाह होते हैं, वो लोग अपने beard को लॉन्ग करते जाते हैं, minoxidil जो है ना लगाते जाते हैं और बाद में बोलते हैं भाई अबरार मेरे को रिजल्ट स्लो देखने को मिल रहा है। मैं ये बात हर एक वीडियो में बताता हूँ, रिजल्ट क्यों स्लो देखने को मिलता है तुम्हें अचानक से। तुम्हारे beard ऑलरेडी लॉन्ग है, जितने भी minoxidil लगा रहे हो ना वो beard पर लग जाते हैं, पंद्रह बीस मिनट के बाद सूख जाते हैं, स्किन पर बहुत कम मतलब लगती है। तो भाई कोशिश करो तुम अपने beard को ट्रिम करो और minoxidil जो है कि भाई ट्रिम कराने के बाद आपके गालों पर ही लगेगा। ओके, इतना तो आप लोग समझ गए। मैं आपको बताऊंगा अगर आपके अभी बेबी हेयर हैं तो भाई तुम उन्हें मोटा कैसे कर सकते हो, बहुत ईजी टिप्स बताऊंगा, ठीक है, ज़्यादा झमेला नहीं है, मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बट मैं रिजल्ट दिखाने के बाद ही आप लोगों को बताऊंगा। ओके, तो भाई देख लो ये लगभग रिजल्ट तीन से चार महीने के हैं। और एक चीज़ बता दूँ, आज वीडियो आने वाला नहीं था बट मेरा फ़ोन अभी भी पैंतीस परसेंट चार्ज है, यहाँ पर दिखा देता हूँ।
सॉरी तेईस परसेंट चार्ज आपको दिखाई दे रहा है। ओके, इतना तो भाई कल सुबह तक चल जाएगा और हो सकता है कल वीडियो आपको मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, क्योंकि ये बात मैं कल सेम यही बात बोला था, वीडियो मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। तो आज फाइनली आपको मिल गया, लेकिन कल मैं नहीं बता सकता क्योंकि भाई आप लोगों को मैं अपनी प्रॉब्लम बताया था, इधर पोल वगैरह गिरे हैं तो लाइट बनने में ज़्यादा टाइम लगेगा, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है मेरे गाँव में, आंधी तूफान आई थी ना, आप लोगों को पता होगा। तो भाई यहाँ पर देख लो, यहाँ पर इनके जो BEARD थोड़े से लॉन्ग है। देखो भाई अगर ये BEARD लॉन्ग और ज़्यादा लॉन्ग होते जाएंगे ना तो भाई पतले आपको दिखाई देंगे। जैसे आप लोग इन्हें ट्रिम करोगे ना तो मोटे दिखाई देते हैं, चुभते हैं, हार्ड हो जाते हैं। ओके चलिए थोड़ा नेक्स्ट दिखाते हैं। अब यहाँ पर देख लो भाई, इधर मैं जितना रिजल्ट दिखाऊंगा ना आपको कम रिजल्ट, अ, जो है कि दिखाई देगा। ओके यहाँ पर देख लो गर्दन के नीचे अभी भी अगर एक चीज़ मैं बताऊँ ना, इनके गर्दन के नीचे भाई जो BEARD है पतले तो हैं बट हल्के से मोटे भी मेरे को दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो चिन पर, चिन पर तो भाई बेबी हेयर है ही। चलिए थोड़ा नेक्स्ट दिखाते हैं। ये रहा मुस्टैच, मुस्टैच में बिल्कुल यार कमज़ोर बाल दिखाई दे रहे हैं, बेबी हेयर्स ही हैं, लेकिन लिप्स के नीचे भी आपको फॉलिकल्स दिखाई दे रहे होंगे। ओके अगर आप लोगों को प्रोडक्ट नहीं मिल रहा है तो दोस्त मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ से चेकआउट कर लेना। ए एक्स जेड ये डिस्काउंट कोड है, आप लोग इसे यूज करना, कुछ पैसे आपके बचेंगे। तो यहाँ पर देख लो भाई ये सब पहले के रिजल्ट है, रिजल्ट में ज़मीन आसमान का अंतर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये बीच के रिजल्ट है और फाइनल रिजल्ट मैं आपको दिखा दिया हूँ। इधर सब स्टार्टिंग के रिजल्ट हैं। तो भाई यहाँ पर देख सकते हो इनके फॉलिकल्स यहाँ पर भी दिखाई दे रहे हैं, बट ये रिजल्ट मेरे को लग रहा है भाई तीन से चार महीने के होंगे, जब चैट दिखाऊंगा तो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर देख लो भाई बिल्कुल ये बंदा बिगनर है, बिल्कुल चिकना दिखाई दे रहा है, ठीक है। और यहाँ पर देख लो एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो गालों के सेंटर में आपको फॉलिकल्स दिखाई दे रहे हैं। देखिए भाई अगर आप लोग Dermaroller यूज़ करते हो ना तो भाई देखो ज़्यादा प्रेशर देने से कोई मतलब ये मत सोचना कि मेरे को फास्ट रिजल्ट मिलेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना आप लोगों को, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से यूज करना। जैसे कि मान लो तुम भाई बिगनर हो, शुरुआत में ना बहुत से लोग देखो यार शुरुआत में सौ परसेंट में यार पंचानवे परसेंट लोग जो है कि यार एकदम वही हरकत करते हैं, लापरवाही वाला, फास्ट तरीके से जो है कि Dermaroller चलाएंगे और उनको जो है कि इचिनेस वगैरह अचानक से ड्राइनेस बढ़ जाती है। तुम धीरे धीरे यूज करो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम फास्ट मत यूज करो, कुछ दिन के बाद तुम ऑटोमेटिक फास्ट Dermaroller यूज करने लग जाओगे, तुम्हें खुद नहीं पता होगा। इसलिए मैं बोलता हूँ आप लोग स्टार्टिंग में सेफ रहो, आपकी स्किन सेफ रहे, ताकि आप लोग लास्ट तक minoxidil यूज कर पाओ। अगर शुरुआत में ही अपनी स्किन बिगाड़ लोगे तो भाई दस पंद्रह दिन के बाद तुम्हें छोड़ना पड़ेगा। ओके तो भाई देख लो ये सब सारा रिजल्ट मैं आपको दिखा दिया हूँ। यहाँ पर देख लो जब इन्हें रिजल्ट मिला था ना तो पतले बाल ही आए थे, जिसको भी रिजल्ट मिलता भाई पतले बालों से ही उनकी जर्नी शुरुआत होती है, स्टार्ट होती है। ओके यहाँ पर देख लो भाई, ठीक है, बहुत पतले पतले बाल हैं, लेकिन हाँ डेंसिटी ठीक ठाक है, गालों के ऊपर और पतले पतले बाल आपको दिखाई देंगे। बट यहाँ पर अगर मैं दिखाऊं तो भाई यहाँ पर देख लो ढेर सारे फॉलिकल्स हैं। कुछ लोग होते हैं ना चूतियापा कर लेते हैं, अपने पतले बालों को मार डालते हैं, क्लीन सेव कर लेते हैं। पतले बाल कभी भी क्लीन सेव करोगे ना, जब जड़ से उखड़ते हैं तो आवाज़ नहीं आती है, समझ रहे हो, पेन भी नहीं होगा आपको। लेकिन अगर वही टर्मिनल BEARD को सेव किया जाए, अगर कहीं फंस जाते हैं ना तो बहुत तेज़ दर्द होता है, समझ रहे हो ना दोस्त। चलिए अब यहाँ पर देख लो ये शायद लास्ट रिजल्ट था, तो चलिए मैं आपको फाइनली चैट दिखा देता हूँ। ओके और मैं आपको चैट दिखाने के बाद सोल्यूशन बताऊंगा, अगर आपके BEARD मोटे नहीं हो रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए। तो भाई देख लो ये रहा इस बंदे की पूरी जन्म कुंडली, और शायद इन्होंने मार्स का minoxidil यूज़ किया है। और भाई देखो फुल किट ये बंदा यूज़ किया, चैट में आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर देख लो दोस्त, मेरा कैमरा की क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है, इसलिए पिक्स क्लियर नहीं आता है सर, भाई प्लीज़ रिप्लाई। तो देख लो ये अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ हर जगह बेबी हेयर हैं, लेकिन टर्मिनल नहीं हुए।
क्या करूँ प्लीज़ रिप्लाई। तो देखो भाई तुम्हारा ये जो रिजल्ट है ना तीन महीना या चार महीना के हिसाब से भाई ठीक है, चार महीना मान लो, चार महीने के हिसाब से बिल्कुल सही रिजल्ट मिले हैं। और तुमने जो है कि यार टाइम टाइम पर अपने beard को ट्रिम किया। अगर लॉन्ग लॉन्ग beard पर तुम minoxidil यूज़ करते ना तो हो सकता था भाई इनिशियल बूस्ट तुमसे छिन जाए, मतलब रिजल्ट स्लो दिखने को मिलता है। ओके, फिर भी यार तुम्हारे रिजल्ट बहुत अच्छे हैं, कंटिन्यू रखो, हिम्मत मत हारो, नेवर गिव अप। ओके, चलिए थोड़ा नेक्स्ट दिखाता हूँ। अगर मैं ऊपर दिखाऊँ तो भाई ये कितने दिन के रिजल्ट है, तो भाई यहाँ पर देख लो कुछ क्वेश्चन है तो मैं दिखा देता हूँ। हर जगह बेबी हेयर हैं लेकिन टर्मिनल नहीं हो रहे हैं, क्या मैं Vitalizer यूज़ करूँ? देखो भाई अभी जर्नी तुम्हारा कंप्लीट नहीं हुआ है, ये गलतियाँ सब कोई करता है। अभी उनकी जर्नी कंप्लीट नहीं होती है तो भाई बीच में ही लगते हैं Vitalizer यूज़ करने। अभी इनके पास दो महीना या तो तीन महीने का टाइम है, और करूँ तो कौन सा ब्रांड यूज़ करूँ, मतलब ये बंदा बोल रहा है अपने beard को मोटा करने के लिए कौन सा ब्रांड यूज़ करूँ। तो भाई देख लो मैं तुम्हें बता दूँ अभी तुम्हारा जर्नी कंप्लीट नहीं हुआ है, जर्नी कंप्लीट होने के बाद ही तुम Vitalizer यूज़ करना, ठीक है। इन-, इन्होंने यहाँ पर मार्क किया है भाई, यहाँ, यहाँ पर पतले बाल है। देखो मैं तुम्हें बता दूँ कुछ छोटे छोटे बाल है ना तो भाई उन्हें थोड़ा ग्रो होने में दिक्कतें होती है, न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, तो भाई Dermaroller अच्छे से यूज़ करना, ब्लड सर्कुलेशन होंगे तो भाई ब्लड के जरिए उन्हें न्यूट्रिशन खुराक मिलेगा तो धीरे धीरे बड़े होंगे। ओके, चलिए थोड़ा ऊपर दिखाते हैं ये रिजल्ट कितने दिन का भाई, मैं आपको सबसे पहले वही चीज़ दिखाऊंगा। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो एक मिनट, कहाँ पर बंदे ने यहाँ पर देख लो भाई इकहत्तर दिन का रिजल्ट है। तो भाई ये इकहत्तर दिन का रिजल्ट अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो इन्होंने मेंशन नहीं किया है, तो भाई एक महीना शायद लग गया होगा, तो भाई ये चार महीना मान के चलो, ठीक है, चार महीने में कोई शक नहीं है। चलिए थोड़ा स्टार्टिंग से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। मैंने beard journey start किया है, मैं minoxidil Dermaroller यूज़ करता हूँ। ये आज का अट्ठाईस दिन का रिजल्ट है भाई। अट्ठाईस दिन के हिसाब से बहुत धड़ल्ले तरीके से रिजल्ट मिले हैं तुम्हें, बिल्कुल सही रिजल्ट मिला है तुम्हें। तो भाई देखो अगर तुम्हारे beard मोटे नहीं हो रहे हैं ना तो मैं तुम्हें बता दूँ ब्रांड तुम्हें चेंज नहीं करना है, Vitalizer यूज नहीं करना है, सबसे पहले तुम्हें चेकआउट करना है क्या मेरे छः महीने हो चुके हैं। अगर फिर भी तुम्हारे beard मोटे नहीं हो रहे हैं छः महीने के बाद भी, तो भाई तुम्हें Vitalizer यूज करना पड़ेगा। कुछ लोग होते हैं बोलते हैं भाई मैं, मैं Vitalizer भी यूज़ कर लिया फिर भी मेरे जो है कि beard मोटे नहीं हो रहे। भाई मोटे हंड्रेड परसेंट होंगे, शायद तुमने मिस्टेक किया होगा या तो Vitalizer के साथ गैप किया होगा। बहुत से लोग Vitalizer के भी साथ गैप करते हैं, बट यार देखो अगर नहीं रिजल्ट मिला Vitalizer से भाई दो तीन महीना और उसमें एक्स्ट्रा ऐड कर लो, जोड़ लो, ठीक है, हो सकता है तुम्हारे beard के बाल मोटे हो जाएँ। Vitalizer में किन लोगों को बोलता हूँ यूज करने के लिए, जिनके beard journey complete हो जाती है, beard में कुछ प्रॉब्लम रह जाती है, जैसे कि भाई मोटे नहीं हुए, कहीं कहीं पर गैप रह जाती है, तो भाई beard Vitalizer वहाँ पर जो कि सारे beard का जो भी प्रॉब्लम होगा सॉल्व कर देता है। Vitalizer का काम है भाई तुम्हारे पतले बालों को सबसे पहले टारगेट करता है। अगर कमज़ोर है तो भाई उन्हें स्ट्रॉन्ग करेगा, ब्लैक करेगा, थिक करेगा। सभी लोग यार थिक करने के लिए ही Vitalizer यूज करते हैं, समझ रहे हो। तुम्हारे beard के बाल चाहे कमज़ोर हो चाहे पतले हो, उससे कोई मतलब नहीं है, सब कोई भाई मोटा करने के लिए ही Vitalizer यूज करता है। ओके तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो भाई लाइक कर देना, चैनल को भी यार सब्सक्राइब कर देना। और thank you यार, बहुत जल्द हमारे चैनल पर फिफ्टीन के फैमिली हो गई, इसके लिए आप लोगों को तहे दिल से शुक्रिया। तो चलो भाई मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।